दोस्तो आज हमाई है पलोड के रिवीू के लिए जो कि कटगरीया के पनियाली एरिया में नेर रेसम बाग के पास यह», पलोड है जो कि काफी बड़ी है क्लोनी है जिसके अंदर यह पलोड है और जिस रोटे हम चल रहे हैं हेलो दोस्तों मेरा नाम है हिमान्शू और आप देख रहे हैं सार्थक डिल्स चैनल जिसमें कि आपको प्रॉपर्टी के संबंदित रिव्यू मिलते रहते हैं तो दोस्तों आप सब में से जिस किसी ने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और साथी बेल आइकन दबना मत भूलेगा जिससे कि मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिविशन आपको आसानी से मिलता रहे तो दोस्तों अब हम पहुंच चुके हैं प्लॉट में जिसके रिव्यू के लिए हम आज आए हैं तो जैसे कि मै आए अगर बात कर लें वेस्ट प्रें से इसके रोड है जो की बीस प्रिट है और अगर आपको मिलने वाली है तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसके साइज की तो इसमें आपको मिलने वाला है एक तरफ 28 फीट और एक तरफ 53 feet इसमें आपको मिलने वाला है, जो कि टोटल 1484 square feet का आपको एक plot मिलने वाला है, तो दोस्तो अगर बात कर लेते हैं water या electricity की, तो दोनों ही चीज़ें आपको plot पर ही आसानी से उपलब्द हैं, तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसके आसपास की view की, तो मैं उ fresh air भी आपको यहाँ पर मिलती है, तो दोस्तो आसपास काफी इसमें घर बने हैं, पूरा भरावा या area है, तो जिससे की यहाँ पर आपको आसपरोस की residence की कोई problem यहाँ पर है नहीं, और दोस्तो यहाँ पर temperature भी market के मुकाबले काफी यहाँ पर कम रहता है, लगभग 2-3 degree का यहाँ पर आपको अंतर देखने को मिलेगा market से गर्मी के दिन हुए, तो दोस्तो आप बात कर लेते हैं कि यहाँ पर market से दूरी की, तो लगभग यहाँ पर आपको दूरी पढ़ने वाली है, 7-8 km यहाँ दूरी पढ़ने वाली है market से, और अगर बात कर ली जाए, school, college की, hospital की, banks, ATMs की, तो लगभग 2 km के अंदर अंदर आपको सारी स्विधाई यहाँ पर मिल जाएंगी, तो दोस्तो रीवी तो पुरा हो चुका, आपने देखा कि कितना है वहतरी फ्लॉट था, तिराहे का है फ्लॉट है, और टूसाड ओपन है प्लॉट है, कॉर्नर का है तो दोस्तो इसका लवा आपको कुछ भी इसका डिटेल चाहिए, तो स्क्रीन पर सोहरे नंबर पर या फिर डिस्प्रिशन बॉक्स में जाकर आप सारे इसका डिटेल ले सकते हैं, धन्यवाद